हेलो दोस्तों, मैं आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने channel Indian Institute of Stock Market पर। आज अपन ये जानने वाले हैं कि Level Trading क्या होती है। देखिए, Level Trading मतलब होता है कि हमें स्पेसिफिक लेवल को रिस्पेक्ट करना होता है। ठीक है, अपन ने स्पेसिफिक लेवल्स को रिस्पेक्ट की है। अभी हर किसी की नेचर की बात नहीं होती है कि वो लेवल को रिस्पेक्ट कर पाए। जैसे कि अगर मैं कहता हूँ 22,300 जो है वो बहुत ही गजब का लेवल है भैया। इसके ऊपर अगर निफ्टी निकल जाती है तो ऊपर होल्ड होती है, नीचे निकल जाती है तो नीचे होल्ड होती है। अब अगर किसी ने यहाँ पे निफ्टी शॉर्ट कर रखी है, लेट सपोज अपन एक एग्जांपल लेते हैं, मार्केट आया 22,270 और उसने क्या करा, यहाँ पे पुट ऑप्शन बाय कर ले। पुट ऑप्शन बाय करते साथ ही कंडीशन क्या बनी कि मार्केट 10 पॉइंट नीचे गई, कहाँ पहुंची, बोले 22,260 और उसके बाद वापस से ऊपर की तरफ बॉटम बना के ऊपर की तरफ चली। अब कहाँ पहुंच गई, बोले 22,325। अब क्या हुआ, अब यहाँ पे प्राइस होल्ड हो रही है और फिर ऊपर की तरफ मूव करके अब हुई 22,345। क्या इंडिकेट कर रहा है, अब ये जो जंप है ये इंडिकेट कर रहा है कि भाई वो जो 300 का लेवल था वो 300 का लेवल अब बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि यहाँ से प्राइस ऊपर निकल चुकी है। अब मुझे अपनी पोजीशंस को स्विच करना जरूरी है। तो ये trading सबसे पहली चीज उन लोगों के लिए है जो अपनी पोजीशंस को बहुत तेजी से स्विच करना जानते हैं, मतलब उन्हें ये पता हो कि कब कॉल करनी है कब पुट करनी है। अगर उन्हें पुट ऑप्शन करिए फटाक से वो चेंज करते हैं, कॉल पे आ जाते हैं, फिर चेंज करते हैं, फिर से पुट साइड आ जाते हैं, फिर चेंज करते हैं, वापस कॉल साइड आ जाते हैं। अगर आप दिन में अपनी पोजीशंस को 3 से 4 बार 5 बार चेंज कर सकते हैं तो Level Trading जो है, आप ये वाली वीडियो बिल्कुल आगे कंटिन्यूस देखिएगा, ये बहुत अच्छे तरीके से काम करता है। अब इसको आप सबसे पहले कैसे अप्लाई करेंगे, बोले सबसे पहले इसे हम पोजिशनल अप्लाई करेंगे। अगर आप पोजिशनल trading करने में बिलीव रखते हैं, आप आज ट्रेड रख के कल परसों नरसों 4 दिन 5 दिन आगे के लिए ट्रेड छोड़ना चाहते हैं, तो Level Trading जो है वो one of the best trading है आपके लिए। ये तो रहा पहला पॉइंट। अब इसको क्या इंट्राडे में अप्लाई कर सकते हैं? देखिए, इंट्राडे में अप्लाई करने के लिए आपको छोटे छोटे लेवल मार्क करने पड़ेंगे। सबसे पहली चीज तो साइकोलॉजिकल लेवल्स क्या आ जाएंगे, ये जो है अपने साइकोलॉजिकल लेवल आ जाएंगे। अब ऐसे में अगर हम 300 से 325, 50, 75 और 400 तक चले जाएं तो ये जो लेवल्स आएंगे 325, 50, 75, 400, इसमें आपको इनको रिस्पेक्ट देके चलना पड़ेगा। अगर प्राइस 50 के आसपास घूम रही है और आपने अभी तक ट्रेड नहीं बनाया है, अब आप देख रहे हो कि प्राइस 50 से ऊपर जाती है फिर नीचे आती है, फिर 50 से ऊपर जाती है फिर नीचे आती है, अब वो ऊपर ही है, अब वो ऊपर ही है। क्या इंडिकेट कर रहा है कि आपको यहाँ पर तेजी का साइड ट्रेड लेना पड़ेगा। मतलब मैं क्या कर रहा हूँ, मैं ये नहीं देख रहा हूँ कि ये प्राइस, सिर्फ मैं देख रहा हूँ प्राइस कहाँ जा रही है, वो कैसे जा रही है, कौन से कैंडल पैटर्न से जा रही है, वो सब सेकेंडरी है, वो हम बाद में जज कर रहे हैं। पहले हम क्या जज कर रहे हैं कि प्राइस 50 के ऊपर है कि नहीं है। अगर प्राइस 50 के ऊपर ऐसा टिक रही है, I will initiate bye. अब मुझे ये फर्क नहीं पड़ता कि वो लाल कैंडल से ऊपर गई कि नीले कैंडल से ऊपर गई, पहली चीज। दूसरी चीज, यहाँ पर अगर प्राइस ठीक इसके अपोजिट ऐसा होल्ड कर रही होती, इंडिकेटिंग क्या हो रहा है, सेल। खत्म बात, इतना सिंपल है Level Trading करना। अब दिक्कत यहाँ पर क्या बनती है कि अब प्राइस अगर 50 का, यही 50 का लेवल है, अब आप देखिएगा यही 50 का लेवल है, थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं, मैं आपको समझाता हूँ। अब आप देखिएगा यही जो है 50 का लेवल है। अब यहाँ पे दिक्कत क्या होती है, अब तो ऐसी सिचुएशन में जाकर के Level Trading फेल हो जाती है। मैं आपको ये भी बता देता हूँ, अगर आप इंट्राडे ट्रेड कर रहे हैं, इंट्राडे पोजीशंस बना रहे हैं और इंट्राडे में लेवल को रिस्पेक्ट करना चाह रहे हैं, ऐसे में प्राइस अगर लेवल के ऊपर ही डांस करना शुरू कर दी तो दिक्कत बनेगी। तो ऐसे में आपको करना पड़ता है switch off level. Switch off level मतलब ये जो हाई था आपको यहाँ अपना ऊपर का लेवल लाना पड़ेगा और ये जो लो था आपको इसके नीचे लेवल लाना पड़ेगा। तो अगर अब ये कंडीशन सपोज 350 की थी, 22 350 की थी, ये हाई बनाया था 368 का और जो लो बनाया था वो बनाया था 330 का, तो अब यहाँ पर आपका लेवल 50 का नहीं है। अब आपको या तो 330 को रिस्पेक्ट करते हुए यहाँ से बाइंग साइड पोजीशन इनिशिएट करना पड़ेगा कि भैया प्राइस 330 तक आ रही है और ऊपर की तरफ मूव कर रही है, प्राइस 330 तक आ रही है और ऊपर की तरफ मूव कर रही है, तो मैं बाइंग साइड का ट्रेड इनिशिएट कर देता हूँ। या फिर आपको 368 का रिस्पेक्ट करते हुए यहाँ पे सेल साइड ट्रेड इनिशिएट करना पड़ेगा। तो बात वही आ गई फिर से कि कंफ्यूजन का स्टेट बन रहा है कि भाई सेल इनिशिएट करूं बाय इनिशिएट करूं। इस जगह जाके आपका प्राइस एक्शन मैटर कर जाता है। यहाँ पे जाके प्राइस के अलावा आपको उसका एक्शन भी देखना पड़ता है कि भैया क्या पैटर्न बना रहा है, क्या कर रहा है, कौन सा चार्ट पैटर्न है। अब यहाँ पे मुझे दिखाई दे रहा है कि ऐसा कोई ट्रायंगल फॉर्मेशन कर रहा है और उस पर रिटेस्ट करने की सिचुएशन बन रही है। अब रिटेस्ट करके अगर ऊपर की तरफ मूव करना शुरू करेगा तो मेरे लिए लेवल क्या आ जाएगा 330 का। अब 330 का मेरा लेवल है। अब यहाँ से मैं क्या करूंगा समझते हैं। तो ये होती है अपनी Level Trading. अब यहाँ पे मैंने आपको दो चीजें बता दी। सबसे पहली चीज आपने क्या करा, जैसे ही मार्केट खुला आपने 300, 325, 350, 375 और 400 ये लेवल ड्रॉ कर दिए। मेरे को कोई पाइवट के लेवल नहीं लगाना है, कोई आर वन नहीं, are to नहीं है, कोई एस वन नहीं, एस टू नहीं है, सब कचरा है। फिर क्या इस्तेमाल कर रहे हैं हम, हमारे खुद के बनाए हुए साइकोलॉजिकल लेवल्स इस्तेमाल कर रहे हैं। दिक्कत का बनी, मैंने 350 देखा, 350 आते साथ ही अब प्राइस 330 से 368 के बीच में घूम रही है। अब ना तो वो 75 को मैं रिस्पेक्ट दे पा रहा हूँ, ना 25 को रिस्पेक्ट दे पा रहा हूँ। रिस्पेक्ट किसको दे रहा हूँ, बोले रिस्पेक्ट मैं 50 को दे रहा हूँ। ऐसे में अब लेवल का क्या करूँ, तो मैंने देखा प्राइस जब 50 के आसपास घूम रही है तो मैंने फटाक से लेवल स्विच किया, बोले 330 के मैंने लेवल को मार्किंग करी। क्यों 330 के लेवल को इंपॉर्टेंस दी और क्यों 368 को मैंने जो है रिस्पेक्ट नहीं किया? इसलिए नहीं किया क्योंकि यहाँ पे मैंने क्या देखा कि प्राइस का एक्शन चल कैसा रहा है, यानी कि प्राइस बिहेव कैसा कर रही है। अब यहाँ पे अगर प्राइस मुझे क्लियर कट ये इंडिकेट कर रही है कि नहीं भाई यहाँ से जो है मोमेंटम ऊपर की तरफ जा सकता है, तो मेरे को 330 को रिस्पेक्ट करना है। अब 330 पे मैं क्या कर रहा हूँ, मैंने पूरा रिपीट कर दिया है। अब 330 पे मैं क्या कर रहा हूँ देखिएगा, यहाँ पर मेरे पास एक ट्रेड अवेलेबल होता है। दो प्रकार से मैं रिस्पेक्ट बनाता हूँ, एक बनाता हूँ बुल पुट और एक बनाता हूँ बियर कॉल। मैंने क्या करा, 330 को रिस्पेक्ट करा, भाई 330 का रिस्पेक्ट है, ठीक है। अब जब तक प्राइस 330 के ऊपर है मैं क्या करूंगा, 400 की या फिर 500 की क्या करूंगा, पी शॉर्ट कर दूंगा। अब 500 मतलब ये आपकी अंडरस्टैंडिंग है, मैं भी समझता हूँ कि आप लोग भी समझते हैं कि 22 400 और 22 500 की पी की बात कर रहा हूँ। तो 22 500 की पी मैं शॉर्ट कर दूंगा और उसे आराम से होल्ड करूंगा। हेज के लिए क्या लूंगा, हेज के लिए मैं नीचे जाकर के 21 800, 21 700, 21 500 जो मेरे को पसंद आ रहा है और जो दिख रहा है कि हाँ ठीक है स्टेबल है, जिसमें मार्जिन कम से कम यूटिलाइज हो रहा है। आप चाहो तो बास्केट बना बना के चेक कर सकते हो, कुछ नहीं करना होता है। आप जिस भी ब्रोकर का इस्तेमाल करते हैं, जैसे मैं Upstox का इस्तेमाल करता हूँ, तो Upstox में जाकर के आप क्या कर सकते हो, ऑर्डर वाले सेक्शन में जाके बास्केट को ओपन करोगे और वहां पे जाके बास्केट बनाना शुरू करोगे। एक पुट बेची, एक पुट खरीदे, कितना मार्जिन वो बता देगा। देखो भाई ये लगभग लगभग पच्चीस हजार के आसपास बैठता है, साढ़े सत्ताईस हजार।
तो साढ़े सत्ताईस हजार रुपए के आसपास का मार्जिन आपको जहां लग जाए आप जाके बना देना, बस बन गया ट्रेड। तो इस हिसाब से ट्रेड बन जाता है। अब यहाँ पर 330 का जो अपना इंपॉर्टेंट लेवल है, प्राइस क्या कर रही थी, कुछ ऐसा बिहेव कर रही थी कि चली चली गिरी चली गिरी चली, और यहाँ पर ऐसे बना करके ऐसे होल्ड करके मूव करने वाली थी। ऐसे में अगर प्राइस ऊपर ही मूव कर गई, हो गया आपका काम, प्रॉफिट आ गया। अब हम बात कर रहे हैं यहाँ पर Level Trading का रिस्पेक्ट करके स्विच कैसे करना है। अब देखिए, पर आपने क्या करा, तेजी का ट्रेड बनाया, प्राइस 330 के ऊपर होल्ड कर रही थी, यहाँ से लो वो बना करके गई थी, ऐसा करके ऐसा सिचुएशन था। आपने ट्रेड बनाया, प्राइस थोड़ी सी ऊपर गई और सरकना शुरू हुई। आपने ट्रेड बनाया अराउंड 360 के आसपास की, भैया अब तो क्लियर कट प्राइस एक्शन दिख रहा है कि प्राइस ऊपर जा रही है। प्राइस ने क्या करा, थोड़ी देर होल्ड करा, यहाँ पर थोड़ा होल्ड करने के बाद तो नीचे गिरना शुरू हुई और आपके 330 के लेवल को निकाल दिया। अब जैसे ही प्राइस ने 330 के लेवल को निकाला, एक चीज बिल्कुल क्लियर है कि 330 से 325 का जो लेवल है मेरा, वो क्या है, एक स्पेसिफिक जोन बन गया है। इस जोन के अंदर में अभी मैं क्या करूंगा, एक कॉल ऑप्शन भी शॉर्ट कर दूंगा। अब नीचे मैं कॉल ऑप्शन किसकी शॉर्ट कर सकता हूँ, 300 की, 200 की। अब ये पावर किसके पास है, फिर से मेरे पास है, और आप लोग समझते हैं कि मैं किसकी बात कर रहा हूँ, 22 300, 22 200। अब ऊपर की पुट ऑप्शन बिकी हुई है, वो तो बिकी है, उसकी कोई दिक्कत नहीं है। अब कॉल भी बिक गई है। अब इसमें से जो कॉल ऑप्शन समझ में आ रही है वो बेच दी, और इसके ऊपर में जो समझ में आ रहा है उसे क्या कर लिया, बाय कर लिया। बाय करने के लिए 23,000, 22,800, 22,700 बहुत सारे ऑप्शंस हमारे पास अवेलेबल हैं। तो अपन ने क्या करा, सी सेल करा और सी बाय कर लिया। 330 से 325 का लेवल मेरा क्या था, एक एक्टिव जोन था जिसमें मुझे फटाक से डिसीजन लेना था कि मुझे कॉल शॉर्ट कर देना है और कॉल बाय कर लेना है। अब मैंने थोड़ा सा और देखा, अब यहाँ जाकर के जैसे ही मुझे क्लियर हो गया कि प्राइस अब नीचे की तरफ जाती चली जा रही है, मेरा स्विच तो हो ही चुका है, मैं पुट साइड से कॉल साइड तो आ ही गया। जैसे ही मैं कंफर्म हो जाऊंगा मैं पुट एग्जिट कर दूंगा इन लॉस। अब दिक्कत ये आएगी कि लोग बाग यहाँ पर ये बोलेंगे कि भाई अभी पुट में नुकसान हो गया, अभी कॉल इतना नीचे जाएगा तब जाके पैसा कवर होगा, और मार्केट अब और नीचे गिरेगा तब जाके पैसा कवर होगा। इसमें सबसे बड़ी दिक्कत आदमी के मन में एक ही आती है कि मार्केट वापस से घूम गई तो भैया 330 के ऊपर मार्केट वापस से घूमी और आप वापस पुट ऑप्शन बेच देना, प्राइस 330 के नीचे निकली, वापस से जो है आप पुट ऑप्शन कट कर लेना। बोले क्या इतना आसान है? भाई आसान वाली बात नहीं है, मैं कह रहा हूँ बहुत ज्यादा डिफिकल्ट है। इतना लेवल को रिस्पेक्ट करना कि 330 के ऊपर निकल रहा है तो मैं जो है पुट ऑप्शन वापस शॉर्ट कर रहा हूँ और घूम के 330 के नीचे निकल रहा है तो वापस एग्जिट कर दे रहा हूँ। आप क्या करना, क्लोज फॉलो करना, टाइम फ्रेम क्या रखना, 15 मिनट। तो जब आप इस हिसाब से वर्किंग करोगे तो आप देखोगे कि आपकी Level Trading वर्क करेगी। अभी हम किसकी तरह काम कर रहे हैं, मैं आप लोगों को शॉर्ट में बता देता हूँ। हम सोच रहे हैं एक प्रॉपर सिस्टम की तरह, जैसे कि एल्गो वर्क करता है, बस हमने चेंजेस क्या रखे, थोड़ा सा प्राइस एक्शन इन्वॉल्व कर लिया है और थोड़ा सा डिसीजन डिलेड ले रहे हैं, थोड़ा वेट करके ले रहे हैं। अगर यही हम ये एल्गो को कमांड दे देंगे कि भाई ऐसा ऐसा आज का लेवल है, आप एक काम करना 330 का ऐसा रिस्पेक्ट करना, 360 का ऐसा रिस्पेक्ट करना और ऐसा ऐसा ट्रेड करना, तो एल्गो इस हिसाब से दिन भर 330 के नीचे जाने पर कॉल शॉर्ट करेगा और 330 के ऊपर जाने पर पुट शॉर्ट करेगा। तो ऐसे में आपको ये ध्यान रखना पड़ेगा कि एल्गो को आपको कोई लिमिट देनी पड़ती है कि भाई आप 5 बार ऐसा करो, आप 7 बार ऐसा करो। तो वैसे ही आप अपने लिए एक सेट कर लो कि मैं 5 बार ऐसा कर सकता हूँ, मैं 7 बार ऐसा कर सकता हूँ, मैं 3 बार ऐसा कर सकता हूँ। इस हिसाब से जो है Level Trading करी जाती है।
अच्छी स्ट्रेटेजी है, थोड़ा टाइम लगेगा, समझने में टाइम लगेगा। ऐसा अगर एक दिन में समझ में आ गया हो तो करने में फिर बात ही क्या थी। मैं ये चीज़ आप लोगों को फिर भी बताता हूँ, इस वाले चैनल पर मैं क्या बात करता हूँ जो कि सही में पॉसिबल है पर टाइम टेकिंग है। देखिए मैं कभी भी ये नहीं बोलता कि आप आओ कॉल ऑप्शन खरीदो और देखो यहाँ से कॉल ऑप्शन से दस हज़ार रुपये से एक लाख रुपये बनेंगे। आपने कभी भी इस वाले चैनल पर ऐसा नहीं सुना होगा मैं कि ऐसी बात करूँ कि दस हज़ार से एक लाख बनेंगे। मैं सिंपल सीधी से ये बात करता हूँ कि आप अगर एक लाख रुपए, दो लाख रुपए, पाँच लाख रुपए रख के अपनी जेब में बैठते हैं और मार्केट में आते हैं तो इस अमाउंट के साथ में जब अपन उतरते हैं तो हमारे पास बेस्ट स्ट्रेटेजी कौन सी होगी जिसमें हम इंट्राडे दिन भर ट्रेड भी करें, पाँच से सात बार ट्रेड को मैनेज करने के बाद हम किसी भी कारण से, किसी भी गलती से अगर हम पाँच लाख से ट्रेड कर रहे हैं तो कोई भी कंडीशन हो जाए, किसी भी कंडीशन हो जाए, सात हज़ार से ज़्यादा का नुकसान ना हो ऐसी सिचुएशन में जाके, और बहुत अगर गड़बड़ हो गई तो दस हज़ार से ज़्यादा का नुकसान ना हो, ऐसे वाले ट्रेड जो है अपन इस वाले चैनल पर प्लान करते हैं। तो आई होप आप लोगों को समझ में आया होगा कि Level Trading क्या होती है। थोड़ी सी डिफिकल्टी है, बार बार call short put short, call short put short हो सकता है आप कंफ्यूज हो, तो एक लिमिट सेट करनी है आपको, पांच बार से ज्यादा नहीं, सात बार से ज्यादा नहीं, क्योंकि अगर मार्केट ट्रेंडिंग होगा तो वो यहीं से घुस जाएगा, और अगर मार्केट ऊपर की तरफ ट्रेंडिंग होगा तो ऑलरेडी ऊपर चल चुका होगा, आपका काम हो चुका होगा। तो मैंने आप लोगों को इस वाले वीडियो में क्या बताया, शिफ्टिंग ऑफ लेवल बताया, लेवल का शिफ्ट बताया, लेवल को कैसे एडजस्ट करना है बताया, फिर उसे क्रॉस होने पे कैसे कैसे सिचुएशंस और कैसे कैसे ट्रेड बनाना है ये भी मैं आपको बता चुका हूँ। अगर आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को Subscribe कीजिएगा, और अगर आप लोगों ने अभी तक अपना Demat Account नहीं खुलवाया है तो डिस्क्रिप्शन के नीचे लिंक मिल जाएगा, आप जाके अपना Demat Account ओपन करा सकते हैं। तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।